हे दोस्तों यार, कैसे हो आप सब लोग। आज की इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि gourami fish को कैसे ब्रीड करें। अगर जैसे यार बहुत लोग होता है कि हाँ मुझे फ़िश को ब्रीड करना है, उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फिशेस को हम लोग ब्रीड करते हैं, तो उसमें बात आता है gourami fish को कैसे ब्रीड करें। तो यार ब्रीडिंग के प्रोसेस पे उस कैटेगरी को जानने से पहले हमें जान लेना चाहिए gourami fish किस टाइप की फ़िश होती है। तो ये एक पीसफुल वैरायटी ऑफ फिश होती है जिसको लोग बहुत सारे लोग अपने टैंक में मिक्स करके भी रखते हैं। और gourami fish में आपको काफ़ी ज़्यादा वैरायटीज ऑफ इनकी स्पीसीज मिल जाएंगी। हर एक कैटेगरी की अलग अलग टाइप की gourami fish हमें मिलती है। तो इनके कैटेगरी पे किसी और दिन जाएंगे, पर आज से जो टॉपिक है पहले बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से जान लेते हैं यार कि किस चीज़ बात पे हमें फोकस करना चाहिए अगर हम अपने gourami fish को ब्रीड करा रहे हैं। तो अगर आपको ये बात पता नहीं होता तो बता देता हूँ। पहली बात ये कि जो gourami fish होता है ये बबल नेस्ट बनाती हैं अपने ब्रीडिंग के लिए। तो आपको पहली बात तो जब भी आप इन पेयर्स को ब्रीड करा रहे हो, gourami fish को आप ब्रीड करा रहे हो, तो उस ब्रीडिंग टैंक में कभी भी कोई ऐसा पावरफुल फिल्टर मत लगा दीजिएगा कि उनका बबल नेस्ट ही ख़राब हो जाए। तो एक नॉर्मल सा स्पंज फिल्टर आप यूज कीजिए ब्रीडिंग टैंक में, ताकि उनको कोई प्रॉब्लम ना हो और उनका बबल नेस्ट जो है टूटे नहीं। क्योंकि जो बहुत ज़्यादा फ्लो वाले फिल्टर होते हैं वो क्या करते हैं कि डायरेक्ट बबल नेस्ट को ही तोड़ देते हैं या उनको खींच लेते हैं अपने अंदर। तो पहला पॉइंट तो ये हमें ध्यान में रखना है। दूसरा पॉइंट ये ध्यान में रखना है कि जब आप ब्रीडिंग के लिए पेयर चुन रहे हो तो ध्यान देके पेयर चुनिएगा कि हाँ यार सबसे हेल्दी पेयर हो आपके पास। हमेशा ब्रीडिंग में उसका इस्तेमाल करिए और उसको ब्रीडिंग के दस दिन या सात दिन, एक हफ्ते दस दिन पहले से अच्छा से न्यूट्रिशियस खाना देना शुरू कर दीजिए, जिससे आपका जो हेल्दी पेयर है वो और ज़्यादा हेल्दी हो जाए। उसके बाद जब आप देख लो कि हाँ यार मैंने इनको अच्छा खासा फीड कर दिया, ये पेयर पहले से भी हेल्दी था अब और अच्छा हो गया है, अब ये ब्रीडिंग के लिए तैयार है, तो आपको क्या करना है, तीसरे पॉइंट में आपको इसको ब्रीडिंग टैंक में डाल देना है। अब आप बोलोगे यार ब्रीडिंग टैंक में डाल दें क्यों, नॉर्मल टैंक में ब्रीडिंग नहीं करा सकते क्या? तो मैं बोलूँगा नहीं यार, जब भी हमें ब्रीडिंग करवाना होता है किसी भी फिश को, गौरामी को ही नहीं किसी भी फिश को, तो हमें उसे सेपरेट टैंक में डालना पड़ता है, उसे सिर्फ उस पेयर को जिससे हमें ब्रीड करवाना है। क्योंकि जब आप उसे मिक्स करके सारे फिशेस के साथ रखोगे तो भी ब्रीडिंग अच्छे से नहीं हो पाएगी, और दूसरे वैरायटी ऑफ फिश के साथ भी रखोगे तो भी आपकी ब्रीडिंग नहीं हो पाएगी। तो आपको उसे ब्रीडिंग टैंक में अलग से डालना पड़ेगा और उस ब्रीडिंग टैंक में हाइडिंग प्लेस ज़रूर डालिएगा। अब आप बोलोगे क्यों डालें हाइडिंग प्लेस, नहीं डालना हमें तो। तो मेरे दोस्त पहली बात तो ये जान लो कि हाइडिंग प्लेस हम इसलिए बोल डाल देते हैं अपने ब्रीडिंग टैंक में क्योंकि जब भी ब्रीडिंग होती है वो gourami fish हो या कोई और भी फिश की हो, अक्सर ये देखा जाता है जो मेल है वो फीमेल के ऊपर एग्रेसिव हो जाता है, उसे चेज करना शुरू कर देता है। तो उससे क्या होगा कि हाइडिंग प्लेस से सपोर्ट लेके जो आपके ब्रीडिंग पेयर का जो इन्वायरमेंट है वो थोड़ा सा कंफर्टेबल बना रहेगा, किसी भी फिश को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, ज़्यादा एक तरह से स्ट्रेस में नहीं आएगा वो फिश आपके हाइडिंग प्लेस की वजह से। तो अब अगला पॉइंट क्या करना है, तो अगला पॉइंट ये है कि अब ब्रीडिंग टैंक में आपने हाइडिंग प्लेस तो डाल दी, पर आपको प्लांट्स भी डालने हैं। अब आप बोलोगे भाई प्लांट्स क्यों डालें, तो मेरे दोस्त प्लांट्स डालने के पीछे का कारण ये है कि दो कारण हैं। पहला कारण तो ये है कि जब आपकी जो फीमेल है जब वो एग ले करेंगी तो वो प्लांट्स के ऊपर करेगी। दूसरा, आपको मैंने पहले ही बताया कि आपका जो ये gourami fish का पेयर है ये बबल नेस्ट बनाता है, जो मेल है वो बबल नेस्ट बनाता है। तो प्लांट से सपोर्ट रहने से वो जो अगर फ्लोटिंग प्लांट्स रहेंगे तो वो बबल नेस्ट बनाने में उसको सपोर्ट मिलेगा, ज़्यादा उसे प्रॉब्लम नहीं होती। नहीं डालोगे तो भी बना लेगा, पर डालने से उसे सपोर्ट मिलेगा, वो प्लांट से नीचे नीचे ही बबल नेस्ट बना लेता है। तो प्लांट्स आपको कोशिश करना डालने का, आपको फ्लोटिंग प्लांट्स डालने हैं और पानी के अंदर ही प्लांट्स डालने हैं। उसके बाद अब मैं आपको लास्ट पॉइंट क्या बताऊंगा, तो लास्ट पॉइंट ये बताऊंगा कि आपको जब भी अपने ब्रीडिंग टैंक में आप अपने पेयर को डाल रहे हो gourami fish से, तो ये ध्यान में रखना कि दोनों पेयर को साथ में डालना। ये नहीं कि पहले फीमेल को फिर मेल को या मेल को फिर फीमेल को, उससे क्या होता है ना कि दोनों की जमेगी नहीं। मेल को आप पहले डाल दोगे तो फीमेल जब आप डालोगे तो दोनों को एक दूसरे से घुलने मिलने में समय लगेगा। हो सकता है आपका जो मेल है वो एग्रेसिव हो जाएगा फीमेल के ऊपर। तो अब एक क्विक अगर रिकैप कर लेते हैं तो आप बोलोगे यार बहुत जल्दी जल्दी बता दिया यार, क्या बात है ये वीडियो वैसे। तो मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ, ज़्यादा बड़ी वीडियो हमें बनानी नहीं क्योंकि उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है और वो जितना मतलब हमें काम की बात है वो हमें पता चलने से मतलब है। तो सबसे पहले ये है कि gourami fish peaceful variety of fish है जिसमें बहुत सारी वैरायटी आती हैं, पर मैं आपको कॉमन बता रहा हूँ जो हर एक gourami fish के ऊपर एप्लीकेबल होती हैं। पहला है कि एक बबल नेस्ट बना बना के ब्रीड करते हैं, तो कोई भी पावरफुल फिल्टर नहीं रखना। पावरफुल फिल्टर नहीं रखना तो कौन सा रख सकते हैं, तो स्पंज फिल्टर आप यूज़ कीजिए। दूसरा है कि ब्रीडिंग पेयर जो चुनिए वो हेल्दी होना चाहिए और उसे अच्छा खासा न्यूट्रिशियस खाना देना शुरू कर दीजिए कम से कम एक हफ्ते से दस दिन तक। उसके बाद है जब आपने आपको अच्छे से लगा कि हाँ यार ये फिश अब हेल्दी हो गई है, तो उसे ब्रीडिंग टैंक में सेपरेट डाल दीजिए जिसमें काफ़ी ज़्यादा हाइडिंग प्लेस हो और प्लांट्स भी डले हुए हों। उसके बाद आपको दोनों पेयर को जब आप ब्रीडिंग टैंक में डाल रहे हैं तो उसे साथ में इंट्रोड्यूस करना है, अलग अलग इंट्रोड्यूस नहीं करना है। और हाँ यार लास्ट पॉइंट एक और सुन लो जो भी मिस हो गया था, वो ये है कि जब आपका ब्रीडिंग कंप्लीट हो जाए, जो आपकी फीमेल है वो एग दे दे और जो आपका मेल है वो नेस्ट बना ले, तो आपको पहले फीमेल को टैंक से हटा देना है, क्योंकि एग देने के बाद फीमेल क्या करेगी कि वो अपनी एग को खाने लगेगी या फिर मेल जो है वो अपने एग को बचाने के चक्कर में फीमेल के ऊपर अटैक करना शुरू कर देगा। तो पहले फीमेल को हटा दो और फिर तीन चार दिन बाद जब वो मेल जो आपके जो एग हैं वो हैच होने लगे, फ्राई निकलने लगे, तो मेल को भी उसमें से हटा दो, क्योंकि फिर मेल क्या करेगा कि वो फ्राई को खाना शुरू कर देगा। तो दोनों फिशेस को पर्टिकुलर एक एक करके अपने टैंक से हटा देना है।
तो मेरे दोस्तों, आज के वीडियो में बस भाई इतना ही ज्ञान था मेरे पास जो आपको मैं दे सकता था। अगर आपको कोई और भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए, किसी और चीज़ के बारे में भी ज्ञान चाहिए, तो आप यार कमेंट सेक्शन में डाल दो। उस टॉपिक पे भी आपको वीडियो मैं जल्दी से जल्दी बना के दे दूँगा। तो मिलते हैं यार आपसे अगले वीडियो में। बाय।